जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। मैं धर्मेंद्र रघुवंशी पुनः एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के शासकीय कर्मचारियों को लेकर। जी हां साथियों, आप सभी को मालूम है हाल ही में लोकसभा चुनाव की प्रक्रिया प्रारंभ होने जा रही है, जिसमें कि 19 अप्रैल को लोकसभा चुनाव का प्रथम चरण प्रारंभ होगा। अब उसी में विभिन्न शासकीय कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। बहुत सारे शासकीय कर्मचारी ऐसे हैं जो अस्वस्थ का, अस्वस्थता के चलते या अन्य कारणों के चलते लोकसभा निर्वाचन में जो उनकी ड्यूटी लगाई गई है उनको निरस्त कराने का प्रयास कर रहे हैं। इसी क्रम में एक महत्वपूर्ण अपडेट निकलकर यहां पर सामने आया है जो कर्मचारियों की ड्यूटी से जुड़ा हुआ है। ऐसे शासकीय कर्मचारी जो छह माह के अंदर अंदर रिटायर्ड होने वाले हैं, यानी कि सेवानिवृत्त होने वाले हैं, अब उन शासकीय कर्मचारियों की चुनाव में ड्यूटी नहीं लगेगी। वर्तमान चुनाव में ऐसा देखा जा रहा था, ऐसे शासकीय कर्मचारी जिनकी सेवानिवृत्ति में छह माह अथवा इससे कम का समय बचा है, ऐसे शासकीय कर्मचारियों को चुनाव प्रक्रिया में संलग्न किया जा रहा था या उनकी ड्यूटी लगाई जा रही थी। इसको देखते हुए प्रदेश अध्यक्ष, मध्य प्रदेश राज्य कर्मचारी संघ के जो प्रदेश अध्यक्ष है, उन्होंने मुख्य निर्वाचन अधिकारी मध्य प्रदेश को एक ज्ञापन पत्र सौंपा था। अब उसी पर कार्य करते हुए कार्यालय मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने एक महत्वपूर्ण आदेश जारी किया है, जो कि प्रदेश के समस्त जिला कलेक्टर एवं निर्वाचन अधिकारियों के लिए जारी किया गया है। आप देख सकते हैं, छह माह की अवधि में सेवानिवृत्त होने वाले कर्मचारियों को लोकसभा निर्वाचन 2024 में निर्वाचन कार्य से मुक्त रखने बाबत। आइए इसका अवलोकन करते हैं। विषय अंतर्गत संदर्भित ज्ञापन की छाया प्रति संलग्न है। मध्य प्रदेश राज्य कर्मचारी संघ द्वारा अवगत कराया गया है कि ऐसे अधिकारी कर्मचारी जो छह माह की अवधि में सेवानिवृत्त हो रहे हैं, उनकी नियुक्तियां लोकसभा निर्वाचन 2024 के कार्य में की गई हैं। अतः उपरोक्त संबंध में भारत निर्वाचन आयोग के विद्यमान निर्देशों के अनुक्रम में आवश्यक कार्रवाई करने का कष्ट करें। तो यहाँ पर जो मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन आयोग है, उन्होंने समस्त जिला कलेक्टर और मुख्य जो निर्वाचन पदाधिकारी हैं जिले के, उनके लिए निर्देशित कर दिया है कि भारत निर्वाचन आयोग ने जो दिशा निर्देश संबंधित कर्मचारियों को लेकर जारी किए हैं उनके अनुरूप ही आप कार्य करें। और भारत निर्वाचन आयोग ने भी अपने निर्देशों में ये स्पष्ट किया है कि ऐसे शासकीय कर्मचारी जो छह माह अथवा इससे कम अवधि में रिटायर होने जा रहे हैं, उनकी जो ड्यूटी है वह चुनाव प्रक्रिया में न लगाई जाए। तो ऐसे शासकीय कर्मचारियों के लिए एक बड़ा अपडेट निकलकर सामने आया है। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।